एपिसोड को शुरू करने से पहले भाई लोग, मेरी आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए ज़्यादा देरी ना करते हुए अपने इस एपिसोड को शुरू करते हैं। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम केव की गहराई के अंदर का सीन देखते हैं, जहां पे सभी कांजवा सेक्ट के जो डिसिपल्स थे उनकी आंखें फटी की फटी रह गई होती हैं और वह इस चीज़ को देख के काफ़ी शौक होते हैं कि टुनटुन बड़े आराम से अपने मोटे से पेट को सहला रहा होता है, वो भी संतोषजनक लुक के साथ। हालांकि टुनटुन इन लोगों के ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता है और वो उछल के झा युआन के सिर के ऊपर जाके लैंड करता है और झा युआन चाहे कितना ही अपने सिर को हिला ले, लेकिन टुनटुन तब भी बड़े आराम से उसके सिर पे ही पड़ा रहता है। जिसके बाद चू क्विंग भी झा युआन और टुनटुन के पास आके मुंह दाब के हंसने लगता है और फिर चू क्विंग खुशी के मारे टुनटुन और झा युआन के ऊपर लूम पड़ता है और वो खुश होते हुए कहता है कि टुनटुन तुम काफी अच्छी फाइट कर सकते हो, लेकिन तुम तब भी काफी ज्यादा क्यूट हो। और चू क्विंग के ऊपर लूमने की वजह से टुनटुन और झा युआन की काफी बुरी हालत हो जाती है क्योंकि चू क्विंग काफी ज्यादा भारी होता है। और फिर चू क्विंग कहता है कि जूनियर ब्रदर झा युआन, अगर तुम मुझे टुनटुन को दोगे तो मैं इसके बदले में तुम्हें चूजन की पोजीशन दे दूंगा अपनी। और तभी यहाँ पे ली क्विंग चेन आ जाती है, जिसे इन लोगों के ऊपर गुस्सा आने लगता है और वो कहती है कि यहाँ पे पागलपंती मत करो। और इसके कुछ समय बाद सभी लोग बाहर की तरफ इकट्ठे हो जाते हैं और चू क्विंग बहादुरी से लीड लेके तोड़ के अंदर आ जाता है, क्योंकि जो लास्ट केव होती है वो काफ़ी ज़्यादा अजीब और काफ़ी बड़ी होती है। और ये लोग इन्वेस्टिगेशन करते करते इसके डीपेस्ट पार्ट में पहुंच जाते हैं, जिसके बाद ये सभी लोग पाते हैं कि ये पूरी तरीके से तो खाली है, लेकिन यहाँ की जो जेनेसिस क्यू है वो काफ़ी ज़्यादा अबेंडेंट है बाहर के मुकाबले। और फिर चू क्विंग कहता है कि आखिर सेवन कलर ट्रेजर लोकेशन कहाँ पे है। और फिर एक डिसिपल कहता है कि हम लोगों के यहाँ पे आने के बाद कोई भी एंटर नहीं हुआ है और हम जितना जल्दी अंदर आए तब टुनटुन फाइट कर रहा था ड्रैगन लिजार्ड से, तो फिर क्या हमें थोड़ा और केयरफुली ढूंढना चाहिए। जिसके बाद याओ याओ एक दीवार के पास जाके उस पे हाथ रख के कहती है कि इस दीवार को तोड़ दो। और फिर जो होंगे पीक का चूजन होता है वो अपनी स्लीव्स को ऊपर करते हुए कहता है कि इस तरीके के मुश्किल कामों को मुझ पे छोड़ दो। जिसके बाद वो चूजन अपने एक ही अटैक में उस दीवार को तोड़ देता है और इस चीज को देख के झा युआन भी काफी हैरान होता है और वो कहता है कि इसकी जेनेसिस क्यू सच में काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। और ये सभी लोग उस वॉल से काफी आगे आ जाते हैं और इन लोगों के आगे काफी सारा लावा होता है और उस लावा के ऊपर एक लोटस ग्लो कर रहा होता है और उसे देख के ली क्विंग चेन कहती है कि वास्तव में यहाँ पे कुछ तो छिपा हुआ है, क्योंकि ये वॉल काफी ज्यादा स्ट्रेंज थी और ये जो दीवार बनी हुई थी ये किसी मामूली पत्थरों से भी नहीं बनी हुई थी, क्योंकि ये किसी के भी जेनेसिस क्यू के डिटेक्शन को ब्लॉक कर सकती है और यहाँ की स्ट्रेंजनेस को चू क्विंग भी सेंस नहीं कर पाया था। और याओ याओ तुम्हारा इस चीज़ के लिए धन्यवाद। और तभी चू क्विंग की नज़र उस ट्रेजर के ऊपर जाती है और वो कहता है कि वो रहा हमारा ट्रेजर, जिसके बाद चू क्विंग अपनी जेनेसिस क्यू को उसकी तरफ रिलीज करता है और वह अपने पास उस ट्रेजर को ले आता है। और ये ट्रेजर एक seven colour divine establishing treasure होता है। और चू क्विंग कहता है कि सभी लोग अब हम इस ट्रेजर को आपस में बांटेंगे और मुझे लगता है कि सभी लोग ऐसा ही चाहते हैं। और इस ट्रेजर को बांटने जैसे इम्पोर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी को मैं जूनियर सिस्टर क्विंग चैन के ऊपर छोड़ता हूँ। और क्विंग चैन मनी मन में इस चीज के लिए चू क्विंग को काफी सारी गालियां दे रही होती है, लेकिन वो कुछ भी नहीं कहती है। और एक लंबी सांस लेके ली क्विंग चैन कहती है कि तो फिर ठीक है, इसे मुझ पे छोड़ दो। और जो इस सेवन कलर फ्लेम लोटस के जो बीज हैं ये काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होते हैं कल्टीवेशन में और ये किसी की भी जेनेसिस क्यू को काफ़ी ज़्यादा हद तक एनहेंस कर सकती है। और जितने भी चूजन यहाँ पे हैं उन सभी ने अपना अपना योगदान दिया है, तो इसलिए सभी को एक एक पीस मिलना चाहिए। और झा युआन, याओ याओ और टुनटुन तुम तीनों को भी एक एक पीस मिलेगा। और क्योंकि याओ याओ ने शेषर पैलेस को दखल देने से रोका था तो इसलिए याओ याओ को एक और पीस मिलेगा। और टुनटुन ने डिसिपल्स को लीड करके इस सेवन कलर ट्रेजर लोकेशन को क्लियर किया है और तो और इसने एक गार्डियन बीस्ट को भी मारा है, तो इसे एक और पीस मिलना चाहिए। और मुझे झा युआन के बारे में बताने की तो कोई ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि अगर झा युआन चाई इंग को नहीं हराता तो अभी के हालात जैसे जितने अच्छे हैं उतने अच्छे नहीं होते, इसलिए झा युआन को भी एक और बीज मिलना चाहिए। और अगर इस चीज़ के ऊपर किसी को शिकायत या फिर सलाह देनी है तो प्लीज़ अपने हाथों को ऊपर उठाएं। और फिर एक डिसिपल कहता है कि मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तो दूसरा कहता है कि मेरे पास कोई भी आइडिया नहीं है, और बाकी के भी ऐसे रिपीट करते रहते हैं। और फिर झा युआन काफ़ी ज़्यादा खुश होते हुए कहता है कि सीनियर सिस्टर क्विंग चैन, आप जैसे किसी फेयर और ब्यूटीफुल पर्सन को देखना काफ़ी ज़्यादा रेयर होता है। और फिर ली क्विंग चैन झा युआन की टांग खींचते हुए कहती है कि ओ क्या याओ याओ की तुलना में। और इस चीज़ को सुन के याओ याओ झा युआन की तरफ देखने लगती है और इस चीज़ को देख के झा युआन के पसीने छूटने लग जाते हैं और वो कुछ भी नहीं कह पाता है। और झा युआन की तो बोलती बंद हो गई थी, इसलिए वो मन में कहता है कि औरतें सच में काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होती हैं। और फिर ली क्विंग चेन कहती है कि मैं मजाक कर रही थी। और रही बात बचे हुए सेवन कलर फ्लेम लोटस के बीजों की, तो मैं इन्हें अभी के लिए साइड में कर देती हूँ और सभी के कंट्रीब्यूशन को ऑब्जर्व करने के बाद ही इन्हें सभी के बीच में बांटे जाएंगे। और मैं सजेस्ट करती हूँ कि बचे हुए एक को चीफ डिसिपल झा युआन को दे देना चाहिए, जिन्होंने सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दिया है। और अगली बारी अब seven colour divine establishing treasure की है।
इस चीज को डिवाइड करना इतना आसान नहीं है, लेकिन अगर कोई चूजन इसके अंदर इंटरेस्टेड है तो मेरी सलाह है कि इसके एक्सचेंज में उन्हें twelve six colour divine establishing treasures देने होंगे। और हाँ, तुम लोगों को अभी जरूरत नहीं है कि तुम लोग अभी के अभी twelve six colour divine establishing treasures को सौंप दो और इसकी समय सीमा को मैं मिथिक अटोपिया से पहले लौटने की रखती हूँ, लेकिन अगर कोई उससे पहले इसे पूरा नहीं कर पाया तो, तो इस seven colour divine establishing treasure को लौटाना होगा या फिर इसके बदले में इसी की जैसी सिमिलर वैल्यू वाली चीज को एक्सचेंज करना होगा। और twelve six colour divine establishing treasure सुन के झा युआन उस seven colour divine establishing treasure को देखते हुए सोच में पड़ जाता है और उसे ऐसे ही देखता रहता है। और इस चीज को ली क्विंग चेन भी नोटिस कर लेती है और वो झा युआन को देख के मन में कहती है कि झा युआन इस seven colour divine establishing treasure को चाहता है और इस चीज का झा युआन के ऊपर एक काफी बड़ा कर्ज आ जाएगा। और फिर ली क्विंग चेन खुश होने लगती है और इस चीज को झा युआन को कुछ बैड फीलिंग्स ही आ रही होती है, लेकिन उसे पता नहीं चल रहा होता है कि ली क्विंग चेन के मन में क्या चल रहा है। और फिर ली क्विंग चेन कहती है कि तो फिर ठीक है, ये seven colour divine establishing treasure अब से झा युआन को बिलोंग करता है और झा युआन तुम्हें बधाई हो इस चीज के लिए। और जब ली क्विंग चेन ऐसा कह रही थी तब झा युआन उसे रोकने की कोशिश करता है और वो कहता है कि रुको रुको, मैं इसे नहीं चाहता हूँ। जिसके बाद हम झा युआन को एक ग्रीन पीक के ऊपर आलती पालती मार के बैठे हुए देखते हैं और उसके कंधों पे एक काफी बड़ा बोझ होता है। और जो झा युआन के सामने सेवन कलर फ्लेम लाइट तैर रही थी उसी को वो देख देख के परेशान हो रहा होता है। और जैसे ही उसके दिमाग में twelve six colour divine establishing treasures का ख्याल आता है तो उसे पहले की बात याद आने लगती है जब उसके सीनियर ब्रदर्स ने कहा था कि जूनियर ब्रदर झा युआन, हम उम्मीद करते हैं कि आप हमें twelve six colour divine establishing treasure से समय पे लौटा देंगे, नहीं तो हम बार बार आपको ये चीज याद दिलाते रहेंगे। और ये ख्याल जैसे झा युआन को आता है वो बच्चों की तरह निराश होकर रोते हुए कहता है कि ये चूजन्स का दिल कितना ज्यादा बुरा है और उन लोगों को बिल्कुल भी शर्म नहीं आई इस छोटे से बच्चे के ऊपर इतना ज्यादा प्रेशर देते हुए। और तभी याया वहाँ पे आ जाती है और वो कहती है कि तुमने अपने गोल को पूरा कर लिया है मिथिक अटोपिया के अंदर एंटर करने का, लेकिन क्या तुम अब भी इससे सेटिस्फाई नहीं हो। और फिर झा युआन बच्चों की तरह रोते हुए कहता है कि बिग सिस्टर याओ याओ, सिर्फ इतनी सी बात है कि मुझे twelve six colour divine establishing treasures को लौटाना होगा जिसमें मुझे काफी समय लग जाएगा। और फिर याओ याओ झा युआन को तीन six colour divine establishing treasure देते हुए कहती है कि ये तीन मुझे और टुनटुन को पहले मिले थे, अगर तुम इन तीनों को अपने वाले के साथ ऐड कर दोगे तो तुम्हारे पास पहले ही चार हो जाएंगे। और जो ग्रेट मिथिक माउंटेन रेंज के अंदर सुपर बाउंड्री है उसे कई जगह से डिस्ट्रॉय कर दिया गया है और अगर मेरी प्रिडिक्शन सही है तो वो अपॉर्चुनिटी काफी जल्द ही इमर्ज होगी, और क्या तुम उस चीज के लिए तैयार हो। और फिर झा युआन कहता है कि मिथिक अटोपिया के अंदर थर्ड सेंट रुइन भी है, लेकिन मुझे उस चीज का पूरे रास्ते में एक भी सुराग नहीं मिला है और मुझे नहीं पता है कि वो कहाँ है और हम कैसे उसे ढूंढेंगे।
और जो बाकी का समय बचा हुआ है मेरे पास, मैं उसमें अपना ब्रेक थ्रू करने की कोशिश करूंगा। और फिर याओ कहती है कि वैसे तो फ्लेम लोटस सीड्स काफ़ी अच्छे होते हैं कल्टीवेशन के लिए, लेकिन सिर्फ इन दो के दम पे तुम सफलतापूर्वक ब्रेक थ्रू नहीं कर पाओगे। और ये दो लो, ये मुझे पहले मिले थे और तुम्हें तो पता ही होगा ना कि ये मेरे ज़्यादा यूज़ के नहीं हैं, और ये टुनटुन के भी दो ले लो। और फिर झायन पूछता है कि बिग सिस्टर याओ याओ, लेकिन इन बाकी के फोर का क्या? और फिर याओ याओ कहती है कि हाँ बिल्कुल, मैंने इन्हें ली क्विंग चेन से एक्सचेंज किए हैं, वो भी तुम्हारे नाम पे। और एक सेवन कलर लोटस सीड को four six colour divine establishing treasure के बदले में एक्सचेंज किया जा सकता है, और मैंने तुम्हें चार दिए हैं। इसका मतलब कि जब तुम कर्ज चुकाओगे तो कुल मिला के तुम्हें पहले के बारह और अभी के सोलह को चुकाना होगा, मतलब कि टोटल तुम्हें twenty eight six colour divine establishing treasures को देना होगा, और तुम इसके बजाय दो seven colour divine establishing treasures को भी दे सकते हो। और याओ याओ की इस बात को सुन के झाओ युआन के तो होश ही उड़ जाते हैं और वो मन में परेशान होते हुए कहता है कि मैंने अभी तक अपने कर्ज को चुकाना भी शुरू नहीं किया था, लेकिन ये अभी से ही डबल हो गया है और सच में मेरी कितनी ज्यादा बुरी हालत हो रही है। और फिर झायन बोतल के बारे में पूछता है तो याओ बताती है कि और फिर याओ बताती है कि तुम्हारा ओमेगा सेंट स्पिरिट आर्ट पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं है, और जब अगली बार तुम इन्हें इंटीग्रेट करोगे तो इस ऑब्जेक्ट को रिफाइन करने के लिए तुम सेंट बीस्ट की पावर को यूज करना, जिससे कि तुम आराम से बीस्ट स्पिरिट को रोक पाओगे, जो कि काफी ज्यादा अच्छा होगा। और फिर झायुआन खून को देखते हुए कहता है कि आखिर ये ब्लड क्यों इतना जाना पहचाना लग रहा है। और फिर याओ कहती है कि ये टुनटुन का ब्लड है, और ये सुनते ही झायुआन के होश उड़ जाते हैं और टुनटुन का मुंह उतर जाता है। और फिर याओ बताती है कि अगर मैं इतना सारा एक ही बार में निकालती तो टुनटुन इसे झेल नहीं पाता, और इन पूरे दो महीनों के दौरान मैंने इतना इकट्ठा किया है क्योंकि मैं रोज टुनटुन में से थोड़ा थोड़ा लेती थी और आखिरकार इतना ज़्यादा इकट्ठा हो पाया है। और फिर झायुआन बच्चों की तरह मुंह बनाते हुए कहता है कि भाई तुम्हारी हालत तो मुझसे भी ज़्यादा ख़राब है, और टुनटुन भी वू वू करता है। और इसी के साथ फ्रेंड्स ये एपिसोड भी हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.